चूंकि इस सरकार को एक्रोनिम्स की आदत है और तरह तरह की योजनाओं के नाम ये रखते हैं, प्रधानमंत्री सड़क योजना, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, आरोग्य योजना वगैरह वगैरह, तो ये जो बजट पेश हुआ है इसका नाम मेरे हिसाब से रखा जाना चाहिए प्रधानमंत्री व्यग्र व्याकुल वोट प्राप्ति योजना। चूंकि ये चुनाव के पहले का बजट है तो जाहिर है कि वोटर को अपील करने के लिए सरकार वो सारे काम करे और क्यों ना करे, लेजिटिमेट भी है। लेकिन इससे ये पता लगता है कि सरकार के पेन पॉइंट क्या हैं। जो सबसे बड़े दो ऐलान हैं, एक है किसान के बारे में कि उसको अब 6000 रुपये, जिसके पास 5 एकड़ से कम की ज़मीन है, सीमांत किसान, छोटे किसान, उनको 6000 रुपये दिया जाएगा और ये काम अभी से शुरू हो जाएगा। हालांकि इसकी व्यवस्था पैसे की अगले बजट में की जाएगी। इसी तरीके से मध्यवर्गीय दुकानदार, शहरी, सैलरीड एम्प्लॉयज़ को खुश करने के लिए टैक्स स्लैब में तो बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन एक रिबेट का मैकेनिज्म लाया गया है इस वादे के साथ कि आगे चल करके जब बजट पर पेश करेगी नई सरकार, उसमें हम इसका इंतजाम करेंगे और टैक्स की रेट कम करेंगे, क्योंकि अब टैक्स का दायरा बहुत बढ़ गया है। यानी अर्बन मिडिल इंडिया और गांव में किसान, ये जो दो स्ट्रेस कम्युनिटीज हैं, इनको पटाने की कोशिश की गई है। आप कह सकते हैं कि ये पॉपुलिज्म है, लेकिन तब ये आर्गुमेंट भी हो सकता है कि ये इतने डिस्ट्रेस्ड क्लास हैं कि ये पॉपुलिज्म जस्टिफाइड है। सरकार के और क्या क्या पेन पॉइंट हैं इसका पता और इसकी हद का पता चलता है जब ये सरकार अपने आखिरी साल में गायों के लिए एक कामधेनु योजना अनाउंस करती है या डोमेस्टिक वर्कर के लिए एक पेंशन की योजना लेकर के आती है जो बहुत अच्छी योजना है और कहती है कि ये सम्मान, मानधन वगैरह वगैरह, अगेन एक्रोनिम बहुत सारे लेकर के आती है। यानी वो सारी कंस्टिट्यूएंसी जहां 2 करोड़ वोट, 5 करोड़ वोट, 12 करोड़ किसान का वोट, 12 करोड़ उज्ज्वला की लाभार्थी महिलाओं में से 70% महिलाएं हैं, उनका वोट हम कैसे जुटा लें। तो इसके पीछे जो दिमाग है उसको आप देखेंगे तो उनके हिसाब से तो इतने जो वोटर आधार वोट ग्रुप हैं उनको इतना पैसा आप दे दिया जाएगा, इतनी सहूलियतें दे दी जाएंगी कि अगला चुनाव उनको आसानी से जीत जाना चाहिए। लेकिन इसी बजट डॉक्यूमेंट को पढ़ करके उनको जो डर है, जिस पर ज़्यादा जोर दिया है, उस डर का पता लगता है। असेंबली के पिछले रिजल्ट भी यही बता रहे थे कि कहाँ कहाँ उनको तकलीफ है, उन्हीं कंस्टिट्यूएंसीज को एड्रेस करने की इसमें कोशिश की गई है। अभी जो रिएक्शन आ रहे हैं वो इस तरह के हैं कि इसमें जो प्रावधान किए गए हैं, एक सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म जो है वो ये है कि इनके नंबरों पर कैसे भरोसा करें, जब वो डिटेल आएगी तब हम देखेंगे। कोई भी सरकार चुनावी साल में आमदनी को एग्जैजरेट कर देती है, ओवरस्टेट कर देती है, खर्चे को अंडरस्टेट कर देती है। ये सरकार खास तौर पर डेटा की सैंक्टिटी के मामले में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन के घेरे में है। इसीलिए आज बहुत सारे एक्सपर्ट को हमने ये कहते हुए सुना कि जब डेटा आएगा और उसकी डिटेलिंग देखेंगे तब हमको समझ में आएगा कि इस पर भरोसा किया जाए कि न किया जाए। फिस्कल डेफिसिट का एक नंबर देखिए, वहां पर चिंता ये थी कि कहीं ज़्यादा स्लिप ना हो जाए, तो 3.3 का इन्होंने कमिट किया था, लेकिन 3.4 पर यह खत्म हुए हैं। आप कह सकते हैं कि 0.1 तो बहुत ज़्यादा नहीं है, 10 बेसिस पॉइंट बढ़ गया है, कोई खास बात नहीं है। लेकिन बहुत लोग ये सवाल उठाते हैं जो सीरियस इन्वेस्टर्स हैं कि बहुत सारे खर्चे इनके आउट ऑफ बजट होते हैं, बहुत सारे खर्चे ये PSUs को कहते हैं, कॉरपोरेशंस को, कि आप कर्जा ले लीजिए, आप हमारी योजना के लिए खर्च कर दीजिए, जो बजट में सरकारी खजाने में रिफ्लेक्ट नहीं होगा। इस प्रकार के जब नंबरों को देखा जाएगा तो ये नंबर की विश्वसनीयता कितनी होगी, इस पर अभी आने वाले दिनों में ही सफाई होगी, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। हालांकि सरकार ने यह साफ किया कि हम अपना रेगुलर बजट जो अगली सरकार आएगी जून जुलाई में जब भी पेश करेगी, उसी में कोई टैक्स के दरों में बदलाव करेंगे वगैरह वगैरह। इसीलिए जो अभी टैक्स स्लैब में बदलाव की बात हुई है वो एक रिबेट के तौर पर उसका इमीडिएट फायदा देने की बात कर रहे हैं। किसान वाले में ये कह रहे हैं कि हम इसको दिसंबर 2018 1 दिसंबर से लागू करेंगे और मार्च के पहले एक किस्त इसकी इसी साल में दे दी जाएगी। इस पैसे का इंतजाम कहां से होगा, इस पर आज की बजट ऐलान में जब वित्त मंत्री, अंतरिम वित्त मंत्री बोल रहे थे, उसमें कोई सफाई नहीं आई थी। तो नंबरों पर एक सवाल बना रहेगा। दूसरा सवाल यह है जिस पर बहुत कम चर्चा होती है, वो ये है कि ये after all redistributive economic model ही तो है। ये ग्रोथ बढ़ाने के लिए, देश की कमाई बढ़ाने के लिए, आमदनी का पाई बड़ा करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, उसकी इसमें कोई बातें हैं, लेकिन कोई कदम नहीं है जिससे हमको लगे कि हम तरक्की करेंगे क्योंकि हम एक्सपोर्ट करेंगे उससे कमाई करेंगे, हम ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे उससे कमाई करेंगे, किसान को हम बाजार का मैकेनिज्म दे देंगे। तो ये मलहम पट्टी या इकोनॉमिक्स जिसको कहते हैं पैलिएटिव ट्रीटमेंट है, जिससे कि आपको डिस्ट्रेस का पता चलता है। इसके आधार पर अगर कोई सरकार कहती है कि ये हमारा नया गवर्नेंस मॉडल है, तो ये गवर्नेंस नहीं है, ये गवर्नेंस के फेल्योर की अवस्था में, डिस्ट्रेस में, डेस्परेशन में उठाए गए कदम हैं।